अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपको ज़बरदस्त lace lagane ka tarika बताऊंगी। ऐसा तरीका जिससे हर कोई पूछे कि आपने ये लेस किस तरह से अटैच की है। तो ये हम साइड से शुरू करेंगे और फिर फ्रंट पे आएंगे और इस तरह से लेस को लगाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले कमीज़ को सीधा करके तो ये फिटिंग सिलाई के साथ हम लेस को रखेंगे। ये देखिए लेस की हम कमीज़ की साइड सीधी होगी और लेस की उल्टी होगी। और इस तरह से फिटिंग सिलाई के इस तरह जो जिस के ऊपर सिलाई लगाएंगे ना, तो वो लेस के उस हिस्से को सिलाई के साथ रख के तो ऊपर सिलाई लगाना शुरू करेंगे। इस तरह से ये जो हम फोल्डिंग रखेंगे ना, ये जो साइड्स हम फोल्ड करेंगे वो रखते हुए हम इस तरह से सिलाई को मुकम्मल करेंगे इस तरह से। और अब हम यहाँ फ्रंट वाली साइड पे मुड़ेंगे तो इस तरह से मशीन के जो पैर है उसे ऊपर उठा के तो इस तरह से लेस को सेट करके तो सिलाई लगा लेंगे, सिलाई को मुकम्मल करेंगे। और इसी तरह से ही हम दोबारा पैर को उठाएंगे और दोबारा साइड की तरफ मुड़ेंगे। ये जो हम चाक रखते हैं ना, तो वहाँ यहाँ पे भी हम फोल्डिंग वाला जो कपड़ा छोड़ेंगे ना एक इंच, वो छोड़ते हुए पैर को ऊपर उठा के तो इस तरह से हम फिर साइड की तरफ चले जाएंगे। अब हम वहाँ फिटिंग सिलाई के पास ला के तो इसे कट कर लेंगे। अब दोबारा लेस को उल्टा और कमीज़ की सीधी साइड और जो हम फोल्डिंग रख रहे हैं ना एक इंच, तो उसे छोड़ते हुए फिर इसी तरह से बैक साइड पे भी हम इसी तरह से लेस अटैच कर लेंगे। और फिटिंग सिलाई के साथ इस तरह से रख के तो सिलाई मुकम्मल करेंगे। अब ये हमारी लेस लग चुकी है। तो अब हम आयरन के साथ इस तरह ये जो तय हमने फोल्डिंग छोड़ी हुई थी इसे अंदर की तरफ करके तो ऊपर आयरन के साथ तह उठा लेंगे।
इस तरह से। और कोने पे भी ये जो कपड़ा है इसे इस तरह से फोल्ड करके तो ऊपर तह उठाते जाएंगे। इसी तरह से बैक साइड के भी आयरन के साथ तह उठा लेंगे। ये जो कपड़ा हमने फोल्ड किया था इसे इस तरह से अंदर को करते हुए यहाँ पे आयरन के साथ तह उठा लेंगे। और अगर आप सिलाई लगाना चाहें तो लगा लें, मैं यहाँ पे turpai करूँगी। Turpai के लिए सुई में इस तरह से धागा डालेंगे और एक साइड को इस तरह से छोड़ेंगे इस तरह, और दूसरी जो साइड है उसे यहाँ पे थोड़ी सी गांठ बांध लेंगे। इस वीडियो में मैं आपको turpai करने का तरीका भी बताऊंगी कि turpai किस तरह से की जाती है। तो ये जो हमने आयरन के साथ तह उठा ली थी, अब हम यहाँ ना फिटिंग सिलाई के साथ सही शुरू करेंगे। जहाँ से lace lagana शुरू की थी यहाँ से थोड़ा सा दो तीन जो धागे हैं वो उठाएंगे नीचे से, और फिर जो तह फोल्ड की है उसके साथ अटैच करते जाएंगे इस तरह से। और फिर इस तरह से धागा खींच के तो इस तरह से पीछे सेट कर लेंगे जो turpai हमने की है। तो इसी तरह से हम मज़ीद आगे turpai करते जाएंगे। दो तीन धागे नीचे से उठाएंगे और फिर जो ये ऊपर वाला कपड़ा है साथ उसके इस तरह से हम अपनी turpai मुकम्मल कर लेंगे।